या well hello friends, welcome to star S R D star classes. ऐसा करते हैं कि आज हम लोग CTET का जो छः एक दो हज़ार बाईस यानी कि छः जनवरी जो दो हज़ार बाईस को ऑनलाइन पेपर हुआ था, उसमें जितने भी मैथमेटिक्स के क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे उसको आज हम लोग सॉल्व करेंगे ताकि हमारा प्रीवियस ईयर रिवीजन भी हो। ठीक है, इससे पहले मैं आपसे यही कहूँगा कि आप वीडियो को पूरा देखें। यदि वीडियो लगे कि अच्छा है तो ही आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिएगा, अन्यथा कोई बात नहीं। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन को। सबसे पहला क्वेश्चन इसमें दे रखा है, यानी क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कि पच्चीस हज़ार तीन सौ सैंतालीस में कितने सैकड़े हैं। किसमें कह रहा है पच्चीस हज़ार तीन सौ सैंतालीस में कितने सैकड़े हैं, यानी कितने सौ हैं। तो सौ ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, इसमें सिंपल सा हम हंड्रेड से डिवाइड लगा देंगे। जब इसमें हंड्रेड से डिवाइड लगाएंगे तो ये कितना जाएगा, दो सौ तिरपन दशमलव चार सात आ जाएगा। यानी कि इसमें परफेक्ट हंड्रेड कितने हो जाएंगे, टू फिफ्टी थ्री। यानी कि इसमें पहले ऑप्शन में टू फिफ्टी थ्री जो होगा करेक्ट आंसर होगा। और ये ऑप्शन नंबर कौन सा है, ये है आपका ऑप्शन नंबर टू। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मैं दो अंकों की एक विषम संख्या हूं और चौबीस गुणे चार से अधिक हूं। यानी कि चौबीस गुणे चार का मतलब कितना हो जाएगा, चौबीस चौके छियानवे होता है। छियानवे से अधिक एक विषम संख्या दो अंकों का क्या हो सकता है, या तो संतानवे होगा और या तो निन्यानवे होगा, दो ही ना हो सकता है। तो आगे देखते हैं क्या कह रहा है कि मेरे इकाई और दहाई का अंक बराबर है, यानी इकाई और दहाई का जब अंक बराबर है तो निन्यानवे ही ना एक ऐसा नंबर है जिसका इकाई और दहाई दोनों बराबर है। तो ये ऑप्शन नंबर कौन सा है, पहला तो सतासी है, दूसरा अट्ठासी, संतानवे, ये है ऑप्शन नंबर फोर। यानी कि ऑप्शन नंबर फोर क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर तीसरा पे चलते हैं। कह रहा है कि संख्या दो लाख छिहत्तर हजार आठ सौ पचहत्तर में आए दो सात के स्थानीय मानों का अंतर बताइए, यानी place value of seven in given number. तो प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू के बारे में हम लोगों ने अपने पहले वीडियो में भी चर्चा किया था कि फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं। तो हमारे पास नंबर दे रखा है two lakh seventy six thousand eight hundred seventy five. इसमें जो पहला सेवन है या पहला सात कह लीजिए हिंदी में, तो सात का पहला जो प्लेस वैल्यू होगा वो कितना होगा, सात किस पे है, इकाई दहाई, दहाई पे है, यानी कि पहले के लिए कितना हो जाएगा सत्तर। अच्छा, दूसरा किस स्थान पे है, तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार और दस हजार, यानी कि सेवन इंटू टेन थाउजेंड, यानी कि सेवेंटी थाउजेंड। अब इसका क्या कह रहा है, स्थानीय मानों का अंतर ज्ञात करना है, यानी कि सत्तर हजार में से सत्तर को हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो जीरो से जीरो, टेन से सेवन, टेन से सेवन यानी कि थ्री हो जाएगा, और ये हो जाएगा नाइन नाइन और ये हो जाएगा सिक्स, यानी कि sixty nine thousand nine hundred and thirty.
तो लास्ट में चेक करते हैं कि लास्ट में किसमें 930 दिया है। तो पहले में 930 है नहीं, दूसरे में 930 है नहीं, तीसरे में भी नहीं है। तो ये रहा 930 ऑप्शन नंबर 4, यानी कि इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा। 33 का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, 4। अब आते हैं 34 पे। 34 में कह रहा है कि शून्य दशमलव शून्य वन शून्य एक तीन और शून्य दशमलव शून्य सात का गुणनफल कितना होगा। तो दशमलव का गुणनफल तो सबको आता है, यदि दशमलव का गुणनफल सबको नहीं आता होगा तो ऐसा करते हैं कि हम बताते हैं आसानी से कैसे होगा। दशमलव शून्य एक तीन को गुणा कराना है किससे, दशमलव शून्य सात से, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले क्या कीजिए कि दशमलव हटा दीजिए, दशमलव हटा दीजिए तो ये कितना बचेगा 13 और ये कितना बचेगा 7, तेरह सते इक्यानवे। अब हमको इसको दशमलव लगाना है तो कैसे लगाएंगे, यहाँ देखिए पहले वाले में दशमलव के बाद कितना अंक है तो 1 2 3, पहले वाले में 3 अंक और दूसरे में 2 अंक और 3 2 मिलकर कितना हो जाएगा 5 अंक। तो हम क्या करेंगे, जो 91 है इसमें इसको 5 अंक बना के दशमलव लगा देंगे, तो इसमें 2 अंक तो पहले से है और जो 3 अंक बनाएंगे इसको बस शून्य लगा देंगे, यानी कि दशमलव शून्य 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 नौ एक, तो दशमलव शून्य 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 नौ एक ये तो पहला ही ऑप्शन दिख गया। तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1, यानी 34 का पहला ऑप्शन करेक्ट होगा। 35 क्या कह रहा है, 35 कह रहा है कि नीचे एक तालिका दी गई है, आंकड़ों को पढ़िए और सही कथन का चुनाव कीजिए। बच्चों का पसंदीदा पेय, पसंदीदा पेय दूध कितने बच्चों का है, 30 बच्चों का है, कॉफ़ी 25 का, चाय 35 का, जबकि नींबू पानी 10 का है। सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं कि पूरे बच्चे कितने हैं, तो 30 20 50, 50 30, 80 80 10 90 और 5 5 10, यानी कि टोटल 100 बच्चे हैं, ठीक है। 100 बच्चों में से 30 बच्चों को दूध पसंद है, 25 बच्चों को कॉफ़ी पसंद है, 35 बच्चों को चाय और नींबू पानी 10 को है। अब आइए ऑप्शन देखते हैं क्या कह रहा है। पहला ऑप्शन कह रहा है कि नींबू पानी पसंद करने वाले बच्चों की संख्या कुल बच्चों की संख्या का 1/5 है। तो देख लेते हैं नींबू पानी, नींबू पानी कितने बच्चे पसंद करते हैं, 10, कुल संख्या कितनी है 100, तो कितने परसेंट, कितने भाग हो जाएंगे, ये हो जाएगा 1/10 भाग, जबकि इसमें कितना दिया है 1/5, यानी कि पहला ऑप्शन गलत है। दूसरा ऑप्शन कह रहा है कॉफ़ी पसंद करने वाले बच्चों की संख्या कुल बच्चों की संख्या का 1/4 है। देख लेते हैं तो कुल बच्चे कितने हैं 100, और कॉफ़ी कितने पसंद कर रहे हैं भाई, तो कॉफ़ी पसंद कर रहे हैं हमारे पास 25। जब 25 पसंद कर रहे हैं तो 25/100 मतलब हो ही जाएगा 1/4, यानी 1/4 बच्चे हैं, यानी कि इसका दूसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, यानी कि option number 2 is right answer. तीसरा, तीसरा कह रहा है कि 2 बजे घड़ी की सुइयों द्वारा बनाए जाने वाला कोण माप क्या होगा। तो ये तो हम सभी जानते हैं कि जो ये हमारा एक घड़ी होता है, इसमें यदि कभी भी हम एक कंप्लीट यानी कि 12 और 1 के बीच यानी 5 मिनट में कितना डिग्री का कोण बनता है, तो 5 मिनट में हमारा 30 अंश का कोण बनता है। तो वो तो 2 पे है, तो 2 पे कितना बन जाएगा, 60 अंश का कोण बन जाएगा। 5 मिनट में 30 अंश का कोण बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे कितना अंश का कोण बनेगा, क्योंकि 2 बजे कह रहा है, तो जब 2 बजेगा तो हमारे पास ऐसी सुई हो जाएगी, ऐसे हो जाएगी, तो इसके बीच का एंगल कितना हो जाएगा, 60 अंश का हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, option number 3 is right answer. ठीक है, ये कौन सा क्वेश्चन नंबर था, क्वेश्चन नंबर 36 का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 3। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 37 को। इसमें इसको पहले भी हमने बताया था, देख लीजिए। इसमें कह रहा है कि पहले क्वेश्चन क्या कह रहा है, बिंसी सजावट की वस्तुओं पर न्यूनतम राशि खर्च करना चाहती है। ठीक है, निम्नलिखित में से वो कौन सा विकल्प चुने जिससे उसकी न्यूनतम राशि खर्च हो। यानी कि ये कुछ हमारे पास ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से हमको देखना है कि सबसे कम रुपया किस ऑप्शन में लग रहा है। ठीक है, तो इसमें आइए हम लोग शुरू करते हैं और देखते हैं। इसमें कह रहा है कि अट्ठारह रुपये पचास पैसा प्रत्येक वस्तु की दर, यानी एक वस्तु का दर कितना है, साढ़े अठारह रुपये, तो सोलह दर्जन, तो एक दर्जन में कितना होता है, बारह पीस, तो सोलह दर्जन में कितना हो जाएगा, सोलह गुणे का बारह, यानी कि बारह छः के बहत्तर के दो सात और बारह के बारह सात उन्नीस, एक सौ बानवे पीस का दाम निकालना है। तो हम क्या करेंगे, एक सौ बानवे में अट्ठारह दशमलव पाँच यानी कि अट्ठारह रुपये पचास पैसा से गुणा करा देंगे। तो जब हम इसको सीधा सीधी एक सौ बानवे या फिर ऐसे लिख लें, एक सौ बानवे गुणे अट्ठारह से पहले हम गुणा कराते हैं, तो जब हम एक सौ बानवे और अट्ठारह से गुणा कराएंगे तो हम देखेंगे कि इसका जो आ रहा है इसका आंसर ये जो आ रहा है ये आपका कितना आ जाएगा, इसको गुणा कराने पे आ रहा है चौंतीस सौ छप्पन रुपये। अब प्लस पचास पैसे के हिसाब से हम निकालेंगे एक सौ बानवे का दाम कितना, एक सौ बानवे का दाम जब पचास पैसे के हिसाब से निकालेंगे तो सीधा सीधी आधा हो जाएगा, यानी कि छियानवे रुपये हो जाएगा। और वही जब इस दोनों को हम लोग ऐड कर देंगे तो हमको पता चल जाएगा कि ये चौंतीस सौ छप्पन और छियानवे कितना हो जा रहा है, तो ये हमारे पास हो जा रहा है कितना, टोटल पैंतीस सौ बावन रुपया, पैंतीस सौ बावन रुपया, यानी कि पहले में कितना खर्चा कर दे रहा है, पैंतीस सौ बावन रुपया। पहला जब वस्तु खरीदेगा तो पैंतीस सौ बावन। अब दूसरा कह रहा है कि इक्कीस रुपये पचास प्रत्येक पैकेट की दर से एक सौ सत्तर पैकेट का दाम, यानी कि इसमें एक सौ सत्तर में हमको गुणा कराना पड़ेगा इक्कीस रुपये पचास पैसे से। तो जब आप इक्कीस रुपये पचास पैसे से आप गुणा कराएंगे एक सौ सत्तर पैकेट का दाम के लिए, तो ये आपको तीन हज़ार छः सौ पचपन रुपये आ जाएगा। कितना आ जाएगा, तीन हज़ार छः सौ पचपन रुपये। ठीक है, अब अगला देखते हैं तीन हज़ार छः सौ पचपन। और तीसरा हमारे पास क्या दे रखा है, तीसरा हमारे पास दे रखा है पच्चीस रुपये प्रत्येक वस्तु की दर से बारह दर्जन का दाम, तो बारह दर्जन में बारह गुणे बारह यही ना हो जाएगा। तो जब आप पच्चीस में एक सौ चौवालीस से गुणा करा दीजिएगा तो ये आपको छत्तीस सौ रुपया आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये है साढ़े सोलह रुपये की दर से, यानी कि दो सौ बीस गुणे दो सौ बीस गुणे सोलह दशमलव पचास, कितना साढ़े सोलह रुपये की दर से कितना हो जाएगा, छत्तीस सौ तीस रुपये। अब ये बताइए, ये हमारे पास चारों जो आइटम है इसका प्राइस हमारे पास सामने है। पहले को जब खरीदता तो उसको पैंतीस सौ बावन रुपये देना पड़ता और रेस्ट आप खरीदता तो सबको छत्तीस सौ रुपये से अधिक पैसा देना पड़ता। तो अब बताइए जो बिंसी है कौन सा मतलब वस्तु खरीदेगी, तो वही ना खरीदेगी जो साढ़े अठारह रुपये की दर से है और सोलह दर्जन वो खरीदेगी। यानी कि इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये हमारे पास दे रखा है विभिन्न पौधों विभिन्न हाँ विभिन्न सप्ताहों के एक पौधों की लंबाई में परिवर्तन को सेंटीमीटर तालिका में दिखाया गया है, ठीक है। तो चलिए इसमें कह रहा है कि पहले सप्ताह में कितना बढ़ रहा है, दशमलव पाँच सेंटीमीटर, दूसरे सप्ताह में दो दशमलव सात सेंटीमीटर, तीसरे में पाँच दशमलव आठ सेंटीमीटर, चौथे में आठ दशमलव छः सेंटीमीटर, जबकि पाँचवें सप्ताह में ग्यारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर बढ़ रहा है। अब बताना है कि पौधों की लंबाई में सबसे अधिक परिवर्तन डैश में हुआ है, सबसे अधिक परिवर्तन। अच्छा, सप्ताह एक से दो में जाएगा, यानी कि दो दशमलव सात से हम देखें तो कितना बढ़ोतरी हुआ है, पहले दशमलव पाँच था तो, तो ये दो, दो दशमलव दो सेंटीमीटर इसमें हुआ है, दो दशमलव दो सेंटीमीटर। और दो से तीन में जाएगा तो, तो पाँच दशमलव आठ है, और इसमें दो दशमलव सात हुआ है तो तीन दशमलव एक, यानी कि इसमें कितना हुआ है तीन दशमलव एक सेंटीमीटर। तीन से चार में जा रहा है तो आठ दशमलव छः से पाँच दशमलव आठ कितना अधिक है भाई, तो ये हमारे पास सोलह में से आठ जाएगा तो आठ, और सात में से यानी कि दो दशमलव आठ सेंटीमीटर। अच्छा, अब आते हैं चौथा, यानी ग्यारह दशमलव पाँच से आठ दशमलव छः की बात है, तो पंद्रह में से छः जाएगा तो नौ हो जाएगा, दस में से आठ जाएगा तो दो, यानी कि दो दशमलव नौ। तो बढ़ किस में रहा है, जब ये दूसरा सप्ताह से तीसरा सप्ताह में आ रहा है तो तीन दशमलव एक सेंटीमीटर बढ़ जा रहा है, किसमें, दूसरा से तीसरा में। तो देख लीजिए दूसरा सप्ताह से तीसरा सप्ताह ऑप्शन कौन सा है, ये रहा दूसरा ऑप्शन है सप्ताह दो से सप्ताह तीन में, यानी कि जो क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है ये थर्टी एट है, इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number two. Next question check करते हैं। कह रहा है कि मीता और बंटी अलग अलग आकृतियों के फलक गिन रहे हैं, ठीक है। पहला गिन रहे हैं घन को, दूसरा बेलन, तीसरा घनाभ, चौथा गोले को, ठीक है। अब इसमें कह रहा है कि इसमें फलकों की संख्या, चलिए फलक देख लेते हैं। तो घन में जो हमारा फलक होता है वो घन किस प्रकार का होता है, तो घन हमारे पास कुछ ऐसे होता है, ठीक है। और जब इसमें आप फलक गिनिएगा तो आपको पता चलेगा कि फलक इसमें कितने हैं। इसको हमने घन बनाया तो हमारे पास फलकों की संख्या देख लीजिए कितने हैं। एक टॉप का एक, बॉटम का टू, राइट का थ्री, लेफ्ट का फोर, और बैक का कितना फाइव और फ्रंट का सिक्स, यानी कि इसमें घन में कितने फलक हो गए सिक्स। और ये रहा हमारे पास सिलेंडर यानी कि बेलन, टॉप और बॉटम मिलके दो हो गए, और ये किए हमारा कर्व सरफेस वाला, यानी कि टू प्लस वन मिलके कितना हो गया थ्री। बेलन में कितने टोटल फलक हो गए तीन। अच्छा, घनाभ और घन में सेम होता है तो इसमें भी क्या हो जाएगा सिक्स। गोला में क्या होता है, गोला में केवल हमारे पास कर्व सरफेस होता है, ठीक है, यानी गोला में केवल एक हो गया। तो इसका सही ऑप्शन कौन सा होगा, जो छः तीन छः एक से मैच करेगा। तो मिलाइए, ये तो एट से स्टार्ट है, होगा ही नहीं, छः फोर ये भी नहीं होगा, एट से है तो है नहीं, छः तीन छः एक, यानी कि इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्टी नाइन का आपका क्या रहा, थर्टी नाइन का आपका फोर, ये रहा फ्रैक्शन वाला है। थर्टी नाइन के बाद ये हमारे पास है question number forty. Question number forty कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी, निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न सात बटा आठ से कम और एक बटा तीन से अधिक है। आइए चेक करते हैं। नौ बटा दस और सात बटा आठ की यदि कंपेयर करें तो सीधा आप क्रॉस मल्टीप्लाई करा के चेक कर लीजिए। एट नाइन जा सेवेंटी टू और टेन सेवन जा सेवेंटी। इसमें जो पहला है नाइन अपान टेन या सेवन अपान एट से क्या है, अधिक है, जबकि इसमें पहला सात आठ से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, तो पहला ऑप्शन होगा नहीं। दूसरा ऑप्शन चेक करते हैं, तीन बटा ग्यारह और सात बटा आठ, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, आठ तरीके चौबीस। चलिए ये तो ठीक है कि सात बटा आठ से कम है, लेकिन एक बटा तीन से अधिक है कि नहीं, इसको चेक करते हैं। तीन बटा ग्यारह और एक बटे का तीन, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये ग्यारह हो जाएगा और ये नौ हो जाएगा। इससे तो इससे भी कम हो गया, यानी कि दोनों से कम हो गया, और दोनों से कम तो चाहिए नहीं। तीसरा सत्रह बटा चौबीस, सत्रह बटा चौबीस सात बटा आठ, क्रॉस मल्टीप्लाई करा लेते हैं। सत्रह आठ छत्तीस से एक सौ छत्तीस और चौबीस सत्ते सात चौक अट्ठाईस के आठ दो, सात दो चौदह दो सोलह, एक सौ अड़सठ, यानी एक सौ छत्तीस वाला कम है, यानी कि सत्रह बटा चौबीस क्या है, सात बटे आठ से कम है। चलिए पहला तो ठीक है, एक बटा तीन से चेक कर लेते हैं, सत्रह बटा चौबीस और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किससे कराएंगे, एक बटा तीन से, तो चौबीस से एक कम चौबीस, ठीक है। और ये हमारे पास रहा सत्रह तिया इक्यावन। अच्छा देखिए ये क्या है, सत्रह बटा चौबीस एक बटा तीन से अधिक है और इससे कम है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो तीन है सत्रह बटा चौबीस सात बटे आठ से कम है और एक बटा तीन से अधिक है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं।
नेक्स्ट में कह रहा है कि पांच मित्रों की औसत लंबाई, यानी कि एवरेज जो लेंथ दिया है वो 150 सेंटीमीटर दे रखा है, किसका, टोटल पाँच का। तो टोटल इनकी लेंथ कितनी हो जाएगी, टोटल लेंथ के लिए क्या करते हैं, नंबर ऑफ कैंडिडेट्स से एवरेज को मल्टीप्लाई करा देते हैं, तो कितना हो जाएगा 750 सेंटीमीटर। अब कह रहा है कि चार मित्रों की लंबाई दे रखा है, तो चार मित्रों की लंबाई है 153, 150, 151 और 147 है। तो अब पूछ रहा है कि पांचवें मित्र की लंबाई क्या है। पूरे मित्र की लंबाई हमको पता चल गया, चार मित्रों की लंबाई दिया है तो चारों को ऐड करके घटा देंगे तो हमको पता चल जाएगा। घटा देते हैं, तीन शून्य तीन एक चार, चार सात चार ग्यारह के एक एक, पाँच एक छः पाँच ग्यारह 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 पाँच सोलह, सोलह चार बीस का शून्य दो, दो एक तीन, तीन एक चार, चार एक पाँच, पाँच एक छः। यानी कि जो चार मित्रों का औसत लेंथ है, सॉरी जो चार मित्रों का टोटल लेंथ आ रहा है वो कितना आ रहा है 601 सेंटीमीटर, और टोटल कितना है 750, और इसमें से 601 घटा देंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ उनचास सेंटीमीटर। यानी पांचवें मित्र का लंबाई कितना है एक सौ उनचास सेंटीमीटर, और सामने ऑप्शन नंबर दो हमको दिख रहा है, इसलिए जो इकतालीस है इसका ऑप्शन नंबर टू क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। चलिए अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 42 पे। 42 कह रहा है कि टीम ए ने पहली पारी में तीन सौ अड़सठ, दूसरी पारी में चार सौ अंठावन रन बनाए। टीम बी ने पहली पारी में तीन सौ पंचानवे और दूसरी पारी में चार सौ उनचालीस रन बनाए। तो किस टीम ने मैच जीता और कितने रन से जीता? तो ये तो आसान है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, टीम ए का टीम ए का पूरा रन देख लेते हैं। तो तीन सौ अड़सठ और चार सौ अंठावन ये टीम ए का है, और टीम बी का कितना है तीन सौ पंचानवे और चार सौ उनचालीस। दोनों का जोड़ के देख लेते हैं तो आठ और सोलह का छः एक, छः पाँच ग्यारह एक बारह का दो एक, चार तीन सात एक आठ। यानी कि टीम ए ने कुल रन कितना बनाया है आठ सौ छब्बीस, और टीम बी ने नौ पाँच चौदह के चार एक, नौ तीन बारह तेरह का तीन एक, चार तीन सात एक आठ। इसने कितना बनाया है आठ सौ चौंतीस। तो ये बताइए ए जीतेगा कि बी जीतेगा? अधिक रन तो बी ने बनाया है, यानी कि बी जीतेगा। तो जिसमें बी टीम जीत रही है वो ऑप्शन या तो दो है या तो चार है। अच्छा कितना रन से? तो आठ सौ चौंतीस ये बनाई है, आठ सौ छब्बीस ये बनाया है, घटाएंगे तो पता चलेगा कि टीम बी जो है वो आठ रनों से जीती है, और आठ रन केवल और केवल किस में दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर फोर में। यानी कि जो क्वेश्चन नंबर 42 है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, टीम बी, जो कि आठ रन से जीतेगी।
चलिए, ये ट्रेन वाले क्वेश्चन है। ट्रेन वाले क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में पूछा जाता है और हमेशा पूछा जाता है। इसमें कह रहा है कि एक ट्रेन नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से 28 सितंबर को साढ़े पाँच बजे, यानी कि ये 28 को चल रही है पाँच बजकर तीस मिनट पे, ये 28 को चल रही है सुबह में, ये पाँच तीस यानी कि एएम होता है तो मॉर्निंग में चलेगी, ठीक है। चलिए, और इक्कीस पचास पे पहुंच रही है कब, अगले दिन। ये नहीं कह रहा है कि अगले दिन इक्कीस पचास पर चेन्नई पहुंचती है, तो ट्रेन द्वारा यात्रा में लिया गया कुल समय। तो सबसे आसान तरीका से कैसे करेंगे, अच्छा सुबह जब चलेगी एएम पे अट्ठाईस को तो पाँच तीस शाम को पहुंचेगी, ठीक, यानी कि अभी पहले दिन में ही चल रही है। अच्छा पाँच तीस से जब फिर पाँच तीस आएगा तो यह क्या हो जाएगा, एएम हो जाएगा, किस तारीख का, उनतीस का। अच्छा पाँच तीस और पाँच तीस से फिर शाम को, फिर शाम को यानी कि पाँच तीस शाम को यानी पीएम, और इसको हम लोग क्या कहते हैं, सत्रह बजकर तीस मिनट, क्योंकि शाम के समय हमारा क्या होता है, तेरह चौदह पंद्रह सोलह का फॉर्मेट होता है चौबीसवें फॉर्मेट में। तो अभी तक तो शाम को साढ़े पाँच बजे की ही बात है, और साढ़े पाँच बजे से इक्कीस बजकर पचास मिनट पे ये पहुंच रही है, यानी इक्कीस पचास पे पहुंच रही है, इसका मतलब क्या हुआ, नौ बज के पचास मिनट रात को। अच्छा पाँच तीस तक यहाँ तक है, ठीक है, पाँच तीस में यहाँ से यहाँ बारह और ये बारह चौबीस और ये छत्तीस, ये टोटल छत्तीस घंटे का समय लेगी। तो दूसरे दिन यानी उनतीस को साढ़े पाँच बजे शाम तक अभी ट्रेन कवर करेगी, लेकिन उसको साढ़े नौ बजे पहुंचना है, तो साढ़े पाँच से साढ़े छः ये एक घंटा, और फिर साढ़े छः से साढ़े सात ये एक घंटा, और साढ़े सात से साढ़े आठ ये एक घंटा, और फिर हम देखेंगे अभी इसको साढ़े नौ बजे जाना है, कहाँ गया, ये रहा, यानी कि साढ़े आठ से साढ़े नौ ये एक घंटा, नौ पचास से पहुंच रही है तो साढ़े नौ बजे तक हमारा चार घंटा हो जाएगा प्लस बीस मिनट, यानी कि पहले उसने छत्तीस घंटा चला है, फिर चार घंटा बीस मिनट ऐड करेंगे तो पता चलेगा कि इक्कीस पचास पे वो पहुंच जाएगी। तो छत्तीस घंटा प्लस जीरो मिनट और चार घंटा प्लस बीस मिनट, यानी कि चालीस घंटा बीस मिनट में वो क्या करेगी, दूसरे दिन पहुंचेगी। तो चालीस घंटा बीस मिनट, देखिए ऑप्शन नंबर पहला ही दिख रहा है, चालीस घंटा बीस मिनट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर।
इसमें कह रहा है कि दिए गए विकल्प में उस संख्या को चुनिए जो पाँच और सात का गुणज हो लेकिन छः का नहीं। तो हम देख रहे हैं कि पाँच से वो संख्याएं कटती हैं जिनके यूनिट प्लेस पे जीरो या तो फाइव होता है, तो सभी प्लेस पे क्या है, जीरो है, यानी कि पाँच से तो ये कट जाएगी, सभी संख्याएं पाँच से कटेंगी। अच्छा, सेवन से देख रहे हैं तो सब पे जीरो है और सेवन के टेबल में सभी आ रहे हैं, सेवन थ्री जा, सेवन फोर जा, सेवन नाइन जा, सेवन सिक्स जा, यानी कि फाइव और सेवन से तो सारा का सारा नंबर कट रहा है। अब हमको कंडीशन चेक करना है सिक्स वाला। तो ये बताइए सिक्स से कौन सा नंबर कटता है जो टू से भी डिवाइड हो और थ्री से भी डिवाइड हो। तो टू से तो सारा नंबर डिवाइड होगा क्योंकि यूनिट प्लेस पे क्या है, जीरो है। और थ्री से कौन सा नंबर डिवाइड होता है जिसका सम, यानी कि जो डिजिट दिया होता है जिसका सम यदि थ्री से डिविजिबल है, जैसे दो सौ दस है ना, तो two plus one plus zero, यानी कि थ्री यदि थ्री से डिविजिबल है यानी कि थ्री से डिविजिबल हो जाएगा। तो टू हंड्रेड टेन थ्री से डिविजिबल है, टू एट्टी थ्री से डिविजिबल नहीं है क्योंकि टू प्लस एट करेंगे तो टेन होगा और थ्री के टेबल में टेन आता ही नहीं है, यानी कि जो दो सौ अस्सी है ये छः से डिविजिबल नहीं है। तो इसके लिए राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू। वैसे आप भाग दे के भी चेक कर सकते थे, वो आपके ऊपर डिपेंड है। चलिए, निम्नलिखित में से किस अक्षर में क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर यानी हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल दोनों प्रकार की सममिति रेखाएं हैं। अच्छा, सिमेट्रिकल लाइन क्या होती है? सिमेट्रिकल लाइन वो होती है कि हमारे पास कोई भी, कोई भी जो भी हमारे पास लेटर है, इस लेटर को जब हम बीच से डिवाइड करें तो क्या हो, दो बराबर भागों में बंट जाए। तो ई को यदि ये जो ई है, ई को, को यदि हम बीच से सिमेट्रिकल लाइन बनाएंगे तब तो ये इक्वल में डिवाइड हो जाएगा, लेकिन ई को यदि, अ, वर्टिकल लाइन देंगे तो ये कभी भी इक्वल डिवाइड नहीं होगा। तो पहला ऑप्शन तो गलत है। टी, टी को यदि वर्टिकल देंगे तब तो इक्वल में डिवाइड होगा, लेकिन टी को यदि हॉरिजॉन्टल देंगे तो इक्वल में डिवाइड नहीं होगा, तो टी भी नहीं होगा। एच, एच है, एच को यदि हम बी से डिवाइड करेंगे यानी कि हॉरिजॉन्टल डिवाइड करेंगे तो ऊपर और नीचे दोनों सिमेट्री लाइन हो जाएगी, ये हमारे पास दोनों इक्वल बन जाएंगे। और एच को यदि हम लोग ऐसे वर्टिकल भी डिवाइड करेंगे तो भी ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा सिमेट्रिकल लाइन के थ्रू ये दो पार्ट में इक्वल डिवाइड हो जाएगा। यानी कि एच एक ऐसा है लेटर जो सिमेट्रिकल में आता है। वैसे ये क्वेश्चन मालूम है कई बार पूछा जा चुका है। और एच एक ऐसा लेटर है जो सिमेट्रिकल लाइन पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों में क्या होता है, इक्वल डिवाइड होता है। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, फोर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर थ्री। फोर्टी सिक्स पे आते हैं। फोर्टी सिक्स कह रहा है, अच्छा ये तो अब हमारा किसका आ गया, ये तो हमारा सीडीपी का आ गया। तो सीडीपी का सीडीपी सेक्शन में चेक करेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं अब अगले हम लोग इसके ऑनलाइन वाले पेपर के एनालिसिस में। तब तक बने रहिए S R D star classes के साथ दोस्तों। धन्यवाद।